नो वाटर और toilets in Delhi government schools. उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स की न्यूज़ क्लिपिंग होने का इसका दावा किया है। अब इतना तो हमें भी समझ में आता है कि कोई न्यूज़ क्लिपिंग होती है, कोई अखबार की कटिंग होती है, तो उसमें कोई डेट होती है, उसकी कोई तारीख होती है। तो सबसे पहले मैंने उसमें ढूंढा उसकी तारीख क्या है खबर के छपने की, तो इसमें तारीख नहीं थी। तो मैंने सामान्य सा गूगल सर्च किया, तो मैंने कहा कि अब गूगल करके देख लेते हैं, भाई हो सकता है अगर ये खबर सही है तो इसकी छपने की तारीख क्या है। तो मैंने गूगल पे टाइप किया जो इसका हेडलाइन है, नो वाटर टॉयलेट्स और chairs in Delhi government school by Shraddha Kshetriya, Hindustan Times. तुरंत ये खबर निकल के आ गई। खबर सच थी, लेकिन इसमें और इस खबर में एक बेसिक अंतर है। आप देखिए, ये योगी जी के कैबिनेट मंत्री द्वारा डाली गई खबर है सो कॉल्ड, और ये एक्चुअल खबर है जो हिंदुस्तान टाइम्स की ओरिजिनल खबर है। जब आप गूगल करते हैं तो ये खबर निकल के आती है और इस खबर में तारीख लिखी हुई है 6 सितंबर 2016। 6 सितंबर 2016 की खबर को उसमें से तारीख हटा के उसकी फोटोशॉप करके योगी जी के मंत्री ने बहुत चालाकी से, चालाकी दिखाने की कोशिश करते हुए उसमें से तारीख हटा के लेटेस्ट खबर बना के पोस्ट की और लिखा कि ये तो आपकी सरकार का दूसरा कार्यकाल है, दूसरे कार्यकाल में इन स्कूलों की स्थिति तो ठीक कर लो। मुझे आश्चर्य हुआ, भाई योगी जी के मंत्री ऐसा क्यों कर रहे हैं। मैंने फिर उस स्कूल के प्रिंसिपल साहब से पूछा, मैं उनको जानता हूँ। मैंने कहा साहब आपके स्कूल में तो मैं आया था, आपके स्कूल में तो अब नई बिल्डिंग बन गई होगी, बन चुकी है, मैं नई बिल्डिंग में भी आया हूँ, कुछ फ़ोटो भेज दो। तो प्रिंसिपल साहब ने तुरंत शाम को ही ये फ़ोटो मुझे भेजे अपने स्कूल की, बहुत खुश होते हुए कि साहब वो तो 2016 की बात थी, अब वो स्कूल ऐसा दिखता है, ऐसा दिखता है। 2016 में जिस स्कूल में बच्चों के लिए बैठने की जगह नहीं थी, अब वो स्कूल ऐसा हो गया है, अब उस स्कूल की बिल्डिंग ऐसी हो गई है, अब ये स्कूल की बिल्डिंग इतनी शानदार हो गई है, यहाँ पे शानदार क्लासरूम चलते हैं, यहाँ पे अंदर बाहर सब इतनी शानदार बिल्डिंग बन गई है कि देखने दिखाने लायक स्कूल हो गया है। ये उस स्कूल की मौजूदा तस्वीरें हैं जो दो साल पहले बनके तैयार हो चुका है। इसका मतलब सिद्धार्थनाथ सिंह जी ने झूठी खबर डाली लेटेस्ट बता के, ये बता के कि साहब आपके दूसरी टर्म में दिल्ली सरकार के स्कूलों की हालत ये है। लेकिन गूगल ने योगी सरकार के मंत्री जी की पोल खोल दी।
योगी जी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अपने मंत्रियों को समझा लीजिए। ये केजरीवाल जी का जो स्कूल का मॉडल है ना, ये सच्चाई पे आधारित है, ईमानदारी पे आधारित है। यहाँ झूठ, फरेब, फोटोशॉप ये चल नहीं पाएगा, टिक नहीं पाएगा आपके लिए। इसके सहारे अगर आप केजरीवाल मॉडल से चैलेंज करेंगे, अगर आप झूठ, फोटोशॉप, फरेब के माध्यम से केजरीवाल मॉडल ऑफ स्कूल को चैलेंज करना चाहेंगे तो आप कर नहीं पाएंगे।